आदिवासियों के गांवों को जलाया गया, निर्दोष आदिवासियों की हत्या हुई, बड़े पैमाने पर आदिवासी महिलाओं से बलात्कार हुए। अमीरों के, पूंजीपतियों के हितों को लागू करने के लिए सांप्रदायिकता का सहारा लिया जाता है, जातिवाद का कार्ड खेला जाता है, लेकिन असली लक्ष्य भारत की अर्थव्यवस्था पर कब्जा करने का है।
नमस्कार, मैं हूं ajay prakash और आप देख रहे हैं जनज्वार। इन दिनों देश के दक्षिणी पूर्वी हिस्से में जो छत्तीसगढ़ है, वहां आदिवासियों को लेकर लगातार कोई न कोई अत्याचार की घटनाएं आ रही हैं। अभी हाल में एक फैक्ट फाइंडिंग टीम गई, जिसके बारे में सूचना यह आई कि फैक्ट फाइंडिंग टीम को पुलिस ने रोक लिया और दो दिन बैठाए रखा। इन दिनों Himanshu Kumar छत्तीसगढ़ में ही हैं। वह दंतेवाड़ा में अपने पुराने आश्रम और आश्रय जगह पर पहुंच चुके हैं। Himanshu Kumar पिछले दो दशकों से लगातार आदिवासियों के प्रश्न को उठा रहे हैं। उन्होंने आदिवासियों के सवाल को तब भी उठाया जब वहां भाजपा की सरकार थी, और अब जब वहां कांग्रेस की सरकार है तब भी प्रश्न और आवाज दोनों उठा रहे हैं। ऐसे में उनसे जानना बेहतर होगा कि अभी की स्थिति खासकर दंतेवाड़ा के इलाके में क्या है, वहां माओवादी होने के आधार पर या उनको दोषारोपित करके आदिवासियों पर अत्याचार क्या बंद हो गए हैं, बढ़ गए हैं, रुक गए हैं, आखिर स्थिति क्या है। हिमांशु जी, हमारे पाठकों दर्शकों को बताइए कि आदिवासी राज्य छत्तीसगढ़ में आदिवासियों की इन दिनों स्थिति क्या है जब वहां आप खुद मौजूद हैं।
जी नमस्ते, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे आज इस आपके चैनल पर बुलाने के लिए।
जी।
एक तो मैं तथ्यगत थोड़ा सा संशोधन कर दूं।
हम्म।
मुझे यहाँ आदिवासियों का मुद्दा उठाते दो दशक नहीं, तीन दशक हो गए।
अच्छा।
उन्नीस सौ बयानवे में मैं और मेरी पत्नी दिल्ली से छत्तीस दंतेवाड़ा आए थे नाइनटीन नाइंटी टू में।
जी।
जी, तो वो अब इकतीस साल हो गए, थर्टी वन ईयर्स।
हम्म। जी।
और अभी जो हालत है आपको मालूम है कि दो हज़ार पाँच से जो छत्तीसगढ़ में हालत बिगड़नी शुरू हुई है salwa judum के साथ, जिसमें आदिवासियों के गांवों को जलाया गया, निर्दोष आदिवासियों की हत्या हुई, बड़े पैमाने पर आदिवासी महिलाओं से बलात्कार हुए, उनके घर जलाए गए, बच्चों की हत्याएं हुई, बुजुर्गों की हत्याएं हुई, निर्दोष आदिवासियों को जेलों में डाला गया।
जी।
वो अभी लगातार बदस्तूर जारी है। बड़े कॉरपोरेट्स के लिए जमीनें हड़पने की जो प्रोसेस है वो निरंतर जारी है और उसके लिए बड़े पैमाने पर अर्धसैनिक बलों की तैनाती जारी है, सैन्यीकरण जा, जारी है और सैन्यीकरण के साथ साथ जो समस्याएं आती हैं, आम जनजीवन जिस तरीके से प्रभावित, दुष्प्रभावित होता है वो है, जिस तरीके से फिर निर्दोष आदिवासियों को फर्जी मामलों में जेलों में फंसाना, उनकी हत्याएं करना, महिलाओं से बलात्कार, वो बदस्तूर जारी है।
जी। तो अभी जो स्थिति है, तब तो जब 2005 salwa judum हुआ था तब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, संभवतः राज्य में जो है वह भाजपा की सरकार थी। उसके बाद से अब अभी पिछले दिनों भारत जोड़ो यात्रा पर जब राहुल गांधी थे तो वह आदिवासियों के बीच भी थे, राजस्थान में भी, मध्य प्रदेश में भी। तो उन्होंने कहा कि आदिवासियों के हकों पर कोई जो है वह कुठाराघात नहीं होगा। और अब जब उनकी पार्टी की सरकार है छत्तीसगढ़ में, तो आप बता रहे हैं कि स्थितियां ठीक वैसी ही हैं जैसे 2005-7 के बीच रही थी। तो क्या वहां कांग्रेस का क्या रवैया है इन सारी चीजों को लेकर? क्या आदिवासियों के की सुनवाई नहीं हो रही है?
देखिए, दो तीन चीजें मैं कहना चाहूंगा। पहली बात तो ये कि पूंजीवाद जो है वो पार्टियों से बड़ा है और दिक्कत की बात यह है कि भारत की सभी राजनीतिक पार्टियों ने पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को स्वीकार किया हुआ है और जब पूंजीवाद को लागू करना होता है तो वो बंदूक के गन पॉइंट पर ही लागू होता है।
जी। हम्म। हम्म।
उसमें ह्यूमन राइट्स का वायलेशन इनबिल्ट है।
हम्म।
तो चाहे फिर कोई भी पार्टी की सरकार आए, human rights violations, constitutional guarantees को वायलेट करना वो वैसे ही चलता रहता है, एक चीज। दूसरी चीज ये है कि राहुल गांधी और कांग्रेस को हमें एक नहीं समझना चाहिए। राहुल गांधी एक अलग एक पर्सन है और कांग्रेस पार्टी एक अलग चीज है।
हम्म।
कांग्रेस पार्टी में पूंजीवादी आ, सोच के और उस अर्थव्यवस्था को लागू करने वाले स्ट्रांग लोग पी चिदम्बरम जैसे मौजूद हैं जो ऑपरेशन ग्रीन हंट के जनक रहे हैं।
हम्म।
राहुल गांधी, और जो तीसरी चीज महत्वपूर्ण है वो मैं इसलिए कह रहा हूं कि पिछले दिनों राहुल गांधी का एक वीडियो आया था जिसमें राहुल गांधी खुद ये कबूल कर रहे हैं कि जब उन्होंने लैंड ओनरशिप को लेकर के इश्यूज उठाए, भट्टा पारसौल और नियमगिरी को लेकर के जब उन्होंने उठाया कि भारत के संसाधन का मालिक भारत की जनता है, उसके बाद से पूरी मीडिया मेरे खिलाफ हो गई, ऐसा राहुल गांधी ने खुद कबूल किया है।
हम्म। हम्म।
तो इसका मतलब है कि भारत में जो लैंड ग्रैब है, रिसोर्स ग्रैब है, वो राजनीति का मुख्य लक्ष्य है, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, और उसमें फिर सारी मीडिया उस व्यक्ति के विरोध में खड़ी हो जाती है। ये राहुल गांधी ने खुद किया, कहा। तीसरा एक जो उदाहरण है वो ये है कि जब यहाँ पर अडानी के लिए कोल माइंस दी गई छत्तीसगढ़ में तो वहां पर आदिवासी लोगों ने विरोध किया और उसको लेकर के राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ सरकार को ये सजेशन दिया कि आप ये इस पर रोक लगाइए।
हम्म।
तो जैसे ही राहुल गांधी ने इस तरीके का कहा और यहाँ पर वैसा निर्णय लिया गया कि कुछ रोक लगाई जाए, तुरंत ईडी ने राहुल गांधी को बुला लिया। आपको याद होगा कुछ महीने पहले। तो जैसे, और उसके बाद फिर से वो चीजें दबाव डाल करके करवाई गई। तो राहुल गांधी और कांग्रेस को हम एक समझने की गलती ना करें। राहुल गांधी अच्छी इच्छा शक्ति वाले युवा हैं, लेकिन वो पूरी की पूरी
नहीं, लेकिन हिमांशु जी कहीं ऐसा तो नहीं कि जिनका आपने नाम लिया पी चिदम्बरम विलेन तब दिखाई दिए जब वह सत्ता में आए और जब उनके हाथ में मंत्री पद था। भूपेश बघेल भी आदिवासियों के साथ वही रवैया रख रहे हैं जो रमन सिंह की सरकार रख रही थी, इसलिए कि उनके हाथ में सत्ता है। तो चूंकि राहुल गांधी इस वक्त कुछ भी नहीं, वह सिवाय एक सांसद के 543 जो देश के सांसद हैं उनमें से उनके अलावा वो कुछ भी नहीं है। तो जो कुछ भी नहीं है व्यक्ति वो क्या करेगा? तो क्या कहीं इस वजह से तो आपकी ये समझदारी नहीं बन रही है कि राहुल गांधी अलग हैं और भूपेश बघेल या चिदम्बरम या उनकी पार्टियों के लोग अलग?
अभी आ, मैं राहुल गांधी पर उतना शक करने का मेरा मन नहीं हो रहा है।
मन नहीं
मैं आ, एक बार आ, ये हम आशा रखेंगे कि राहुल गांधी जिस सोच को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, आ, पता नहीं वो सत्ता में कभी पहुंचेंगे या नहीं, लेकिन वो डिबेट जरूर राजनीति के सेंटर में आनी चाहिए कि आखिर राजनीति का लक्ष्य संसाधनों पर अमीरों का कब्जा कराना होना चाहिए या उसका लक्ष्य संसाधनों का भारत की जनता के पक्ष में इस्तेमाल करने का होना चाहिए, क्योंकि भारत की जो पूरी की पूरी राजनीति है वो इसी मुद्दे पर केंद्रित है और इसी इसी अमीरों के, पूंजीपतियों के हितों को लागू करने के लिए सांप्रदायिकता का सहारा लिया जाता है, जातिवाद का कार्ड खेला जाता है, लेकिन असली लक्ष्य भारत की अर्थव्यवस्था पर कब्जा करने का है और भारत की संसाधनों को लेकर।
जी। हम्म। हम्म। अभी अगर हम बात करें अर्थव्यवस्था जो आपके यहाँ छत्तीसगढ़ आदिवासियों की जल जंगल जमीन के आसपास पड़ी हुई है, वो अभी का टारगेट क्या है? क्यों आदिवासियों को वहां तंग किया जा रहा है? आप खुद कई वीडियो जारी किए हैं जिसमें आदिवासियों ने बताया है कि उनकी जमीनें कब्जा ली गई हैं, वहां कैंप बना लिए गए हैं। ये आखिर किस पूंजीपति, जिसको आप पूंजीवाद कह रहे थे, उसके लिए यह बनाया, ये सब किया जा रहा है?
देखिए, बहुत सारी कंपनियों की सूची है जो कंपनियां यहाँ पर ऑलरेडी जिनको खदानें सौंप दी गई हैं, बहुत सारी जो हैं वो पाइपलाइन पाइपलाइन में है और एक एज ए पॉलिसी उनको ओपन किया गया है दरवाजा, इन्वेस्टमेंट इनवाइट किया गया है और बहुत बड़ा एक प्रपोज्ड इलाका है जिसमें आधा छत्तीसगढ़ चला जाएगा कॉरपोरेट्स को। वो सरकार की पॉलिसी है कि हम इतना इन्वेस्टमेंट लाएंगे यहाँ पर। और छत्तीसगढ़ तो पूरा का पूरा खनन क्षेत्र है ना, यहाँ पर कोयला है, यहाँ पर सोना है, यहाँ पर डायमंड है, यहाँ पर टिन है, यहाँ पर लोहा है, तो वो सारी चीजें खोदी जानी है। लेकिन हमारा कहना ये है कि ये जो खनिज हैं ये करोड़ों साल में बने हैं और ये सिर्फ इसी पीढ़ी के लिए नहीं है, इनका इस्तेमाल देश की जनता के जरूरी इस्तेमाल के लिए किया जाना चाहिए, देश के विकास के लिए किया जा सकता है। लेकिन आप प्राइवेट पूंजीपतियों को लोभ के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए अगर देंगे तो फिर पर्यावरणीय संकट खड़ा होगा और राजनीतिक संकट भी खड़ा होगा। छत्तीसगढ़ में एक जो सबसे दिक्कत की बात हो रही है वो ये हुई है कि यहाँ पर जो आत्मसमर्पित माओवादी है या जिन माओवादियों को माओवादी पार्टी ने निकाल दिया, उनको सरकार ने हथियार दे दिए हैं और उनको पुलिस बना लिया है।
हम्म। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने इनकी
वो जो एसपीओ जिनको कहा गया
जी 2005 में इन लोगों को स्पेशल पुलिस ऑफिसर का डेजिग्नेशन देके 1500 का मानदेय देके 303 राइफलें दे दी गई और इन लोगों से गांव जलवाए गए और आदिवासियों को खा, गांव खाली कराने के काम में लगाया गया, जिसमें इन्होंने भयानक मानव अधिकारों का हनन किया, हत्याएं की, बलात्कार किए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने 2011 में फैसला दिया कि ये गैर कानूनी है, गैर संवैधानिक है और इनसे हथियार वापस लिए जाएं। तो सरकार ने क्या किया, धूल झोंकने के लिए सुप्रीम कोर्ट की इनका नाम चेंज करके इनको डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड बोलने लगे, डीआरजी, और 303 की जगह इनको और सोफिस्टिकेटेड वेपन्स दे दिए कि 47 इंसास ऑटोमेटिक राइफल्स वगैरह। तो अब ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग गैंग बना बना के आदिवासियों को खास तौर से ये जब ये माओवादी थे तो उस समय जाकर के गांव में मीटिंग करना, मीटिंग के लिए अगर कोई इनकी गांव वाले से कहते थे कि सबको सूचना दे दो, तो अगर किसी ने सूचना दे दी या किसी ने से कहा कि हमें अपने बाड़ी से सब्जी दे दो, उसने सब्जी दे दी, किसी से कहा चावल दे दो, किसी ने चावल दे दिया। अब ये जाके उनको हत्याएं कर रहे हैं कि तुम लोग माओवादियों की मदद करते थे और उनको जेलों में डाल रहे हैं। आ, मेरे पास अभी
ये ये सभी जो जिनके हाथों में ये हथियार है, ये सभी आदिवासी भी हैं, पूर्व माओवादी या उनके आसपास के लोग हैं जो जुड़े रहे हैं, और अब वह अपने ही समाज के लोगों का कत्लेआम या शोषण या अत्याचार कर रहे हैं।
जी।
जी, ये ये इनको इस्तेमाल किया जा रहा है सरकार के द्वारा और ये अंतर्राष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन है। नागरिकों को हथियार देकर दूसरे नागरिकों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये आदिवासी हैं ज्यादातर, दूसरी यहाँ जो जातियां हैं उनके भी लोग हैं, लेकिन
ये सब कुछ राज्य सरकार कर रही है, वहां की कांग्रेस, छत्तीसगढ़ कांग्रेस की सरकार कर रही है।
ये BJP ने शुरू किया था, लेकिन कांग्रेस इसको कंटिन्यू कर रही है, कांग्रेस पर रोक नहीं लगा रही है। और सुप्रीम कोर्ट के आदेश की एक तरीके से ये अवहेलना ही है। और ये लोग जो हैं बिना पढ़े लिखे हैं, इन लोगों को
तो तो सर हिमांशु जी जरा रुकते हैं कि जब 2005-7 में salwa judum हुआ तो हमने देखा कि पूरे देश भर के बुद्धिजीवी, जिनमें तमाम नाम शामिल हैं जो इन दिनों मोदी विरोध के चरमोत्कर्ष पर हैं, जाहिर तौर पर जो गड़बड़ियां कर रही है मोदी सरकार उसका विरोध होना चाहिए, लेकिन वो सारे लोग इस वक्त छत्तीसगढ़ में जब वही अत्याचार कांग्रेस की सरकार कर रही है तो चुप क्यों हैं? आप वहां व्यवहारिक स्तर पर क्या देख रहे हैं?
मुझे यही एक सबसे बड़े दुख की बात है कि हमारे जो दोस्त हैं जो इस समय राहुल गांधी में एक आशा की किरण देख रहे हैं, वो कांग्रेस के शासन में जहां इन एक्शन है, मैं ये नहीं कह रहा कि कांग्रेस सरकार जुल्म कर रही है, मैं कह रहा हूं कि जुल्म करने वालों पर कार्रवाई नहीं कर रही है। कार्रवाई करनी चाहिए। जब शिकायत जा रही है, आदिवासी शिकायत कर रहे हैं, तो उस समय कार्रवाई ना करना ये एक तरीके से आप अपराधी को बढ़ावा दे रहे हैं। तो वो हमारी सबसे बड़ी शिकायत है। और राहुल गांधी के सामने ये बात लाई गई है। अभी पिछले दिनों मनदीप पूनिया ने जब पूछा तो उन्होंने ये कहा है कि वो छत्तीसगढ़ आएंगे। हमें उम्मीद है राहुल गांधी आएंगे और छत्तीसगढ़ के बारे में यहाँ की सरकार को कोई सलाह देंगे और सरकार अपने कामकाज को सुधारेगी, क्योंकि ये चुनाव का वर्ष भी है। अगर सरकार नहीं सुधारेगी तो उसको नुकसान भी उठाना पड़ेगा। कांग्रेस अगर नुकसान उठाती है अपने एक मुख्यमंत्री के या सरकार के इनएक्शन के कारण, लोगों के ऊपर होने वाले अत्याचारों के मुद्दे पर,
देखिए हिमांशु जी, ये सब तो सत्ता है। हम बुद्धिजीवियों और पत्रकारों की बात यहाँ जरा साफ तौर पर कर लें कि क्या आप वहां महसूस कर रहे हैं कि जो पत्रकार उस वक्त जब आप पुराने समय में भाजपा की सरकार में इन सवालों को उठा रहे थे तो जो कवर कर रहे थे, जाहिर तौर पर पत्रकार अब वरिष्ठ हो गए होंगे, उनमें से कई संपादक हो गए होंगे जो ग्राउंड रिपोर्ट कर रहे हैं, उनका अब क्या रवैया बदल गया है? अब क्या कांग्रेस शासित सरकार में आवाज उठाने को मानते हैं कि यह मोदी सरकार को बढ़ावा देना है? क्या कुछ ऐसी समझदारी हो गई? आपका क्या अनुभव?
बिल्कुल बिल्कुल यही चल रहा है, यही चल रहा है। हमारे बहुत सारे दोस्त जो है वो खामोश हो गए हैं।
हम्म।
वो अब ग्राउंड से आने वाली खबरों के प्रति एकदम उपेक्षा का भाव उन्होंने अपना लिया है, बल्कि वो जानबूझकर अनदेखा कर रहे हैं।
जी।
हमारे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं आज जो सत्ता में बैठे हैं, जो उस वक्त हमारी पोस्ट शेयर करते थे और हमारी पोस्ट के आधार पर BJP पर अटैक करते थे।
हम्म।
आज वो लोग लाइक कमेंट करना तो छोड़िए, बल्कि हमने तो सुना है कि वो हमारे खिलाफ बोल रहे हैं कि हम लोग उनकी सरकार को बदनाम कर रहे हैं, अटैक कर रहे हैं उन पर, जबकि हम तो पहले की तरह
कहीं अभी तक आपको क्या दक्षिणपंथी, संघी ये सब अभी नहीं कहा गया है?
नहीं, दबे छिपे तो कहा गया है, दबे छिपे कहा जा रहा है, लेकिन चूंकि हमारा हमारी राजनीति बहुत साफ रही है और बहुत खुली रही है और लगातार हम लोग दक्षिण पंथ के खिलाफ, सांप्रदायिकता, जातिवाद के खिलाफ लड़ते रहे हैं, इसलिए हिम्मत नहीं होती है खुलेआम खुले मुंह से बोलने की और कोई उस पर विश्वास भी नहीं करेगा, इसलिए बिल्कुल उस तरीके से तो हमला नहीं कर पा रहे हैं।
अच्छा, दबे छिपे कहा गया है। संघर्ष जी
लेकिन ये तो एक तरीका होता ही है कि जब हम सत्ता में होते हैं तो हमसे पाप होते हैं और फिर पाप के बाद फिर हम उसका नुकसान उठाते हैं। तो हम इनको मानते हैं कि मोदी के मुकाबले हमारी प्रायोरिटी यही होंगे, इसलिए हम चाहते हैं कि गलती ना करें और हम इनको गलतियों के लिए आगाह करना चाह रहे हैं, लेकिन अब वो नहीं सुन रहे हैं तो दुखद स्थिति है।
क्या है, क्या ही क्या। शुक्रिया बातचीत करने के लिए। हमारे साथ बातचीत कर रहे थे Himanshu Kumar. वह पिछले तीन दशकों से ज्यादा समय से आदिवासियों के बीच काम कर रहे हैं, खासकर छत्तीसगढ़। वह इन दिनों जब काम कर रहे हैं तो कांग्रेस की सरकार है और आदिवासी क्षेत्रों में उसी तरह का अत्याचार ढाया जा रहा है जैसी पिछली सरकारों में रहा है। कोई बदलाव जमीनी स्तर पर नहीं दिख रहा है। जो बदलाव दिख रहा है वह यह कि भविष्य में जो बदला है वो यह कि जो बुद्धिजीवी हैं, जो पत्रकार हैं, उन्होंने रवैया बदल दिया है और सच को सच की तरह पेश करने की जगह पार्टियों की तरह पेश करने में लगे हैं। जाहिर तौर पर इससे नुकसान आदिवासियों का होगा, समाज में संघर्ष करने वाली ताकतों का होगा और सबसे बड़ा नुकसान सच को उजागर करने वाले उन साहसी लोगों का होगा जो कि सोचते हैं कि देश में मीडिया और अदालतें और बुद्धिजीवी न्याय के पक्ष में खड़े होने के लिए होते हैं, न कि पार्टियों के पक्ष में खड़े होकर तुरही बजाने के लिए। जनज्वार जनता की।